मंगलवार को नवागत कलेक्टर उमाशंकर भारगों और नवागत एसफी मोनिका शुकला पहली बार नगर भ्रहमन पर पहुची जहां सयुक्त रूप से तैसिल और थाने का निरिक्षन किया साथ ही अधिकारियों के साथ बैठक ली बैठक में जरूरी दिशा निर्देश दिये गए इस्थानिय रेस्ट हॉस पर कलेक्टर उमाशंकर भारगों ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि विदिशा जीले में उनकी अभी अभी पोस्टिंग हुई है शहर की भोगोलिक इस्थिती का जाजा लेने के लिए आज पहुचे है उन्होंने कहा शहर की कानुन वेवस्ता क्या है विकास के इस्तिती कैसी है क्या समस्या है उसका जाजा लिया है वहीं उन्होंने पत्रकारों के सवालों का भी जवाब दिया उन्होंने लाल पठार हाथ से की जाच रिपोर्ट देरी क्यों हो रही है इस पर आज ही पता करेंग क्या इस्तिती है वहीं आवारा मवेशियों के लिए कितनी गोशाला होनी चाहिए कितनी है इस पर भी चर्चा की गई है वहीं एस पी मौनिका शुकला ने मीडिया से चर्चा करते हुए बताये कि आज उनका सयुक्त रूप से दोरा है हमारा उद्देश पुलिस से संबंदित समस्या क्या है किस तरह समादान होना चाहिए इस पर चर्चा की जाएगी गंज बासुदा से मुकेश चतुरव्यदी की रिपोर्ट तीन जगे हम और कलेक साब सायूत ब्रहमन पर निकले हैं हमारा उद्देश थाने और तहसील का ब्रहमन है साथ ही जिस शहर हम जा रहे हैं वहां की समस्या क्या है पुलिस से संबंदित किन समस्याओं का हमें समादान करना इस से अवगत होना है तो इस संबंद में अभी जो थाने के वरिष्ट अधिकारी है अभी में थाने जाओंगी यहां सभी स्टाफ को ब्रीफ किया जाएगा हम चाहते हैं कि पुलिस का प्रेजेंस बड़े तो सभी को यह बताया गया है कि शाम के समय 6 से लेकर 12 बज़े तक पुलिस की प्रेजेंस सड़कों पर ज्यादा से ज्यादा ना जा रहा है हम कोशिश करेंगे जो चोरियां हो रही है उन पर लगाम लग सके उसके लिए उनको क्या-क्या मोडा फैक्शन है यह भी हम डिसकस कर रहा है कि शोरियों के साथ सब्सक्राइब देखने में आरा नसे में ज्यादा यह पीड़ी हो रही है कि नसे के लिए प्लोश के दोरा पुठके बिलकुल किया जाएगा नशा एक बहुत ही गंबीर बीमारी है जिससे हमारे आगे आने वाली पीड़ी को बहुत नुकसान होता है और हम कोशिश करेंगे जनता की मदद से पत्रकार सांथियों की मदद से इसको हम सम्मूल रूप से नश्ट कर सकें कि दोरे के लिए अज एस्पी मडम भी आई हूँ है और मैं भी आए हुआ हूँ अभी मैंने गुलाब गंज तैसिल है उसको देखा वहां का इस्पेक्शन भी किया था लोगों से बाच्चित वही चूकि मेरी पोस्टिंग बिलिशा में अभी अभी हुई है तो पूरे जल कि और जाएंगा, वो कुरवाई है, और सामने जनकरी के लिए सब्सक्राइब है, क्या इस्पी क्या है विकास कारिक किस तरह से चल रहे हैं और जो ऑफिस्यल काम है वो किस तरह से है कोई समस्षाय करने हैं देखने में आरह साथ नगर मैं आतिकरनवान च्छपेट में हैका आपकर आने से टी करोंबलकर कोई पे दिरहां वही हुग बिल्कुल होगी हमारा मूल कम है दिकरनों के खर भी करना और हम इसमें निश्यत और रूप से करभी करें करें दार पंप्रता हैं कि उयक्त कि अगश किसे में मनें शर्चा की है यह मैंने अपर ही जनुपत पंचाइट Grande है कि हमारे किथि यह कितनी हग साला है उस घ्रृपतनी तो निशर टूप से हम आगे घ्र रागेय करें गजें करों झातों यह जो आवारा जो मविश्य हैं इसके समस्या से निजात मिर सकते हैं लाल पठार के आस्ते को लेकर अभी तब कोई जांच के अमालम नहीं करता है लाल पठार में मतलब किस आए बहुत बड़ा हास्ता हुआ तो उसकी महत हो गई दियुक्त मैं केवल एक चीज आप से जाना बताना चाहरा हूँ कि मुझे हलकी सी जानकारी है कि वहां जो पानी है उसमां फ्लोरसिस बहुत जादा है उस पानी में उस एरिया में यह जी बात है तो मुझे हो सकता है वो लेकर आप एदी कह रहे हैं कोई समस्या थी कभी ऐसा हुआ तो मै में एक बार चेक रहता हूं मेरी नॉलिज में तो है चुकि मैं रायसिन में था कि घटना हुई थी जांच की इस्तिति क्या है मेरी जानकारी में नहीं लेकर मैं आज ही आपने चुकि मेरे समझान में यह बात लाई आज ही पता कर लोगा इस प्रदेश में डेंगू की मामल अब चला रही है सरकार जिसमें माननी मुक्यमंत्री जी खुद इसका सुभारम कर रहे हैं और हमने साब को सीमों नगरपाले का सबी को इन्रदेश दिया है कि नगरी चेत्रों सीयों साब को भी का एक ग्रामिल चेत्रों वहां पर फॉगिंग मसीन से फॉगिंग की जाए द जब तक लोगों को अवेर करना पड़ेगा जब तक इसे लोग नहीं जोडेंगे तब तक इस पह हम कंटोल नहीं कर पाएंगे तो मेरा आप लोगों के माध्यम से बरसों तो ओलोगों से अन्रोध है कि करप आ अपने कूलरों में या गंबले में या कहीं अन्य जगे मैंने आपके साथ को वेडियों हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले